दोस्तों जब आपका मन उदास हो आप अकेले हो या आपका टाइम पास ना हो रहा हो तब ऐसे में आप मनोरंजन का विकल्प होचते हैं जोक्स आपको मनोरंजन और हसी मजाग का एक अच्छा विकल्प देते हैं अक्सर हम अपने दोस्तों और रिष्टेदारों से शोशल मीडिया पर रोज तमाम जोक्स शेयर करते हैं जिनें पढ़कर वे हसी से लोट पोर्ट हो जाते हैं दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे ही टॉप 10 जोक्स के बारे में आपसे हमारा नुरोध है कि आप अंते तक इस वीडियो से जुड़े रहें और हसते रहें नमबर 10 ताओ जी अस्पताल गए उनका इलाज चल रहा था नर्स ने कहा लंबी सांस लीजिए ताओ ने लंबी सांस ली तब नर्स ने पूछा अब आपको कैसा महसूस हो रहा है ताओ बोला वाह कौन सा पर्फ्यूम लगा कर आई है मज़ा आ गया नमबर 9 मेडम ने बच्चों से कहा जो बेवकूफ है वो खड़ा हो जाए अब क्या बात है पप्पू खड़ा हो गया मेडम ने कहा तुम बेवकूफ हो क्या इस पर पप्पू बोला नहीं मेडम आप अकेली खड़ी थी तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था नमबर 8 गल्फेंड ने खुश हो कर बॉइफेंड से कहा जानू सुनो ना मेरे पापा ने मुझे नया मोबाइल खरीद कर दिया है बॉइफेंड बोला वा कौन सी कंपनी का है ये मोबाइल गल्फेंड बोली लावारिस है बॉइफ्रेंड बोला अरे जाहिल लड़की वो लावा आइरिस नहीं लावा आइरिस है नमबर सेवन रवी ने मोहन से कहा तुम्हारी आँख सूजी क्यों ही है मोहन बोला कल मैं अपनी पत्नी के जम दिन पर केक लेकर आया था इस पर रवी बोला लेकिन इसका आँख सूजने से क्या संबंध है मोहन बोला मेरी पत्नी का नाम तपस्या है लेकिन केक बनाने वाले बेवकुफ ने केक पर लिख दिया हैपी बर्थडे समस्या नमबर सेक्स एक लड़की की आँख का ओपरेशन हो रहा था लड़की ने कहा डॉक्टर प्लीज मेरे बॉइफरेंड को अंदर बुला लो डॉक्टर बोला विश्वास करो मैं बहुत शरीफ आदमी हूँ लड़की बोली अरे नहीं नहीं डॉक्टर साब ये बात नहीं है आपकी नर्स बाहर अकेली है और मेरा बॉइफरेंड बहुत कमीना है नमबर फाइव पती ने पत्नी से कहा सुनो मेरी शर्ट को उल्टी करके प्रेस करना पत्नी बोली ठीक है कुछ देर बाद पती ने पूछा मेरी शर्ट को प्रेस किया या नहीं पत्नी बोली नहीं अभी तो नहीं किया पती, मगर क्यों? पत्नी इस पर बोली, अभी मुझे उल्टी नहीं आ रही है, तो उल्टी करके कैसे प्रेस करूं? नमबर फोर, पती ने अपनी पत्नी से कहा, आज खाना सासु माने बनाया है क्या? पत्नी इस पर बोली, अरे वा, तुमने कैसे पहचाना? खाना बहुत टेस्टी बना है क्या? पती, अरे नहीं नहीं, जब तुम बनाती थी, तो खाने में काले बाल निकलते थे, आज सफेद बाल निकला है? नमबर त्री, एक बार एक लड़की ने अपने बॉइफरेंड के सीने पर सिर रख दिया, और बोली, तुम्हारा दिल कितना कुरगुरा है? लड़का इस पर बोला, ये दिल नहीं है पागल, ये बीडी का बंडल है नमबर त्री, लड़के ने लड़की से कहा, तुम्हें मेरे अंदर सबसे अच्छी बात क्या लगी? इस पर लड़की बोली, लोग वक्त के साथ बदलते हैं, लेकिन तुम अब तक बिलकुल नहीं बदले लड़का बोला, अच्छा सच में, वो कैसे? इस पर लड़की बोली, जब मैं तुमसे मिली थी, तब भी तुम बेरोजगार थे, और आज भी बेरोजगार हो नमबर वन, बड़ी खोजबीन करने के बाद, अब कहीं जाकर, एड्मिन शब्द का हिंदी मतलब निकला है इसका हिंदी मतलब होता है जुन्ड नियंत्रक दोस्तों सेल्फी का नया हिंदी नाम भी पता चल गया है सेल्फी का हिंदी नाम है खुद खेचूँ अरे रुको रुको, वाट्सेप का हिंदी मतलब नहीं जानोगे क्या वाटसेप का हिंदी मतलब है जन धन निशुल गपशप योजना तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें अपने अनमोल सुझाओ लिखें यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और घंटी का बटन दबा कर हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने की सीरीज से जुड़ जाएं धन्यवाद